गाइस, कैसे आप लोग? सो फाइनली आपका एग्जाम खत्म हो गया, सीए फाइनल्स का कल एंड हो गया था और सीए इंटर का आज। नाउ थोड़ा सा रिलैक्सेशन I am sure आपको मिला होगा, वो जो रिलीफ होती है कि चलो यार अब कम से कम कुछ दिन के लिए वो 12 टू 14 आवर्स की स्टडी नहीं करनी पड़ेगी। सो रिलैक्स, थोड़ा सा आप भी आराम ब्रेक ले लीजिए। Now thing is, इस वीडियो का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बट सिंपल मकसद है। सी, हर बार रिजल्ट आता है, रिजल्ट आने के बाद हर बार कई सारे केसेस आते हैं जहां पे बच्चों के पेपर चेकिंग में थोड़ी बहुत मिस्टेक होती है। मैं रिपीट कर रहा हूं, बहुत ज्यादा नहीं, बट कुछ परसेंटेज ऑफ स्टूडेंट्स के साथ ये गलती हो जाती है। अब उस समय स्टूडेंट अजीब से कश्मकश में होता है कि वो इंस्टीट्यूट को बताए, इंस्टीट्यूट चेंज करेगा नहीं करेगा, कोर्ट जाए क्या करे। एंड फ्रैंकली स्पीकिंग सब कोई लड़ने की सोचता भी नहीं है। लोगों को लगता है कोई बात नहीं, अपना पढ़ाई करके दोबारा से एग्जाम देते हैं। हम लोग भी 90% केसेस में यही सजेस्ट करते हैं। बट मैंने सोचा कि ये बात जो हम एग्जाम आने, एग्जाम के रिजल्ट आने के बाद ICAI को बोलते हैं कि देखो सर यहां गलती है, इसको चेंज कर दो, ऐसे कर दो, क्यों हम लोग पहले से ICAI से एक रिक्वेस्ट करें, एक हम्बल रिक्वेस्ट कि भाई साहब जब आप पेपर चेक करने के लिए अपने जो भी एग्जामिनर्स आपके हैं जो पेपर चेक करेंगे उनको थोड़ा सा बेटर डायरेक्शन दे दीजिए। वैसे भी इस बार जो बच्चों ने एग्जाम दिया है बहुत ही एडवर्स कंडीशन में दिया है। कोरोना था, आपने देखा होगा कुछ ऐसे एग्जाम सेंटर थे जहां पे पानी वाला भी किस्सा हुआ, तो कई सारे प्रॉब्लम को झेलते हुए बच्चों ने एग्जाम दिया है। एटलीस्ट अब बच्चों के पास ये रिलीफ होना चाहिए कि पेपर एकदम सही से चेक होगा। एंड मैं फिर बता रहा हूं 90-95% केसेस में एकदम सही चेक होता है, बट कुछ परसेंटेज में प्रॉब्लम हो जाती है। अच्छा, एक और प्रॉब्लम क्या है, पहले जब हम लोग पढ़ाई करते थे उस समय ना अगर आप पेपर अपना निकलवाएं, जैसे हमारे टाइम पे आरटीआई नहीं थी, अब आरटीआई भी है, तो आरटीआई के थ्रू आजकल पेपर 15 टू 30 डेज में अप्रोक्सीमेटली मिल जाती है। द प्रॉब्लम इज कि तब तक सजेस्टेड आंसर नहीं आता है। अब मार्किंग स्कीम मैं पहले बता चुका हूं, सारे टीचर्स ने इंस्टीट्यूट को बोला हुआ है इंस्टीट्यूट मार्किंग स्कीम नहीं देता है, बट सजेस्टेड आंसर देता है। बट इसमें भी एक पंगा है, वो सजेस्टेड आंसर काफी लेट देता है, तब तक जो वेरिफिकेशन विंडो है वो क्लोज हो जाती है। तो एक सिंपल सा रिक्वेस्ट ये भी हो सकता है कि जब रिजल्ट अनाउंस हो, वैसे भी इस बार रिजल्ट के बाद नेक्स्ट एग्जाम में ज्यादा गैप नहीं रहेगा, जुलाई एंड हो रही है, आई अज्यूम कि अगस्त एंड या सितंबर फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आएगा, उसके बाद नवंबर में टाइम तो है नहीं, अब कम से कम जब पेपर आए तो भाई सजेस्टेड आंसर जल्दी आ जाए, ताकि अगर किसी को अपना आंसर मैच वगैरह करना हो वो कर दे और इंस्टीट्यूट को रिक्वेस्ट कर सके उसका जो भी रेक्टिफिकेशन के लिए, क्योंकि मार्किंग स्कीम तो मिल नहीं रहा है, at least suggested answer time पे मिल जाए। And I am sure suggested answer निकालना बहुत बड़ी बात नहीं है। एक बच्चा अगर तीन घंटे में पेपर सॉल्व कर सकता है, I am damn sure कि एक से डेढ़ महीने में इंस्टीट्यूट उसका सजेस्टेड निकाल सकता है। अगर और दिक्कत है तो कई सारे टीचर्स है, उनसे बनवा लो या सजेस्टेड। तो एक सजेस्टेड आंसर भी टाइम पे निकलना चाहिए। इस बार बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो भी बच्चा अप्लाई करे वेरिफिकेशन के लिए या अपना सर्टिफाइड कॉपीज के लिए, वो एकदम टाइम पे मिले, हफ्ते दस दिन में मिल जाए, क्योंकि वैसे भी सब कुछ ऑनलाइन मिलने वाला है। और चूंकि इस बार टाइम कम रहेगा रिजल्ट डेट और नेक्स्ट एग्जाम के बीच में, तो आंसर शीट जो इवेल्युएटेड सर्टिफाइड कॉपी है या वेरिफिकेशन, उसका रिजल्ट बहुत जल्दी आना चाहिए। तो मोटा मोटा तीन पॉइंट्स है जिसपे डिस्कशन हो सकता है। पहला, एक proactive direction. I am sure आपने स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में पढ़ा है रिएक्टिव एंड प्रोएक्टिव। अभी तक जो हो रहा था वो सब रिएक्टिव था, इंस्टीट्यूट पेपर देता था, उसमें गलतियां मिलती थी, फिर धरना प्रोटेस्ट एंड जो भी होता था। इस बार क्यों ना इंस्टीट्यूट एक प्रोएक्टिव, एक अलग से थोड़ा सा अपने जो भी पेपर चेकर है उनको हिदा दे, पहले से बता दे कि भैया गलती मत कीजिए, भले थोड़ा सा कम पेपर चेक हो एक दिन में, अगर पॉसिबल हो थोड़ा सा प्राइस बढ़ाना हो पर पेपर चेकिंग का, वो बढ़ा दिया जाए, बट पेपर चेकिंग प्रोएक्टिवली एक डायरेक्शन जाए अच्छे चेकिंग के लिए। दूसरा, सजेस्टेड आंसर टाइम पे मिल जाए, या तो रिजल्ट आने के पहले या मैक्सिमम रिजल्ट आने तक सजेस्टेड आंसर इशू हो जाए। और तीसरा, जो सर्टिफाइड कॉपीज या वेरिफिकेशन का रिजल्ट है वो वन वीक टू टेन डेज के अंदर मिल जाए। I am sure institute भी अपने तरफ मेहनत कर रहा है, थोड़ा सा और सब कोई क्लैरिफाई करे और ये चीजें हो जाएंगी। Plus as a student please make sure कि अगर आप कभी भी ICAI को ईमेल लिखते हैं तो वो एकदम संयमित, एक सभ्य कल्चर्ड लैंग्वेज में लिखा जाए। आपको पता है हाई कोर्ट में भी केस गया था और इंस्टीट्यूट हार गया, नो डाउट। इंस्टीट्यूट ने एक बच्चे का, एक लड़की का बेसिकली उन्होंने रोक लिया था पेपर, ये बोलकर अनफेयर मींस, और हाई कोर्ट ने तमीज से इंस्टीट्यूट की लगाई है, नो डाउट, बट सबके पास रिसोर्स नहीं है ना कि वो हाई कोर्ट जाए, तो पंगे क्यों लेना। तो अगर आप कभी ICAI को ईमेल लिखते हैं, वो ईमेल एकदम अच्छे तरीके से और पोलाइट लिखिए।
जो बात आप गुस्सा में बोल सकते हैं वही बात उतने ही कन्विक्शन के साथ आप आराम से पोलाइट रिस्पेक्टफुल लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। एंड माइंड you, polite अगर आप लिखेंगे उसका इंपैक्ट ज्यादा पड़ता है, वरना आपको पता ही है इग्नोर तो वो कर ही देते हैं कई बार, राइट। तो मेरे हिसाब से ये तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इस पर थोड़ा डिस्कशन होना चाहिए। एंड I am sure जितने भी सीनियर टीचर्स हैं वो भी इस पॉइंट को प्रोएक्टिवली अगर रेज करें तो I expect कि उसका रिजल्ट ज्यादा बेटर होगा बजाय कि रिजल्ट आने के बाद जो होता है उसके, ठीक है। एंड इस ड्यूरेशन में जब तक रिजल्ट नहीं आ रहा है, पढ़ाई बाबू पूरी तरह से मत छोड़िए, थोड़ा सा मेंटेन करके चलिए। चलो एक वीक आराम कर लीजिए, तीन दिन चार दिन एकदम मस्ती मारिए, बट उसके बाद पढ़ाई से कांटेक्ट बना के रखिए और कोशिश कीजिए थोड़ा बहुत ना सॉफ्ट स्किल पे काम करने का। जैसे बहुत ही सिंपल है, कोई भी कोर्स ले लीजिए, एक्सेल का कोर्स है, और जरूरी नहीं कि पेड हो, फ्री में भी कई सारे कोर्सेज हैं। There are applications like Udemy, वहां पे दो सौ ढाई सौ रुपए के कोर्स मिल जाते हैं, वहां पे आप एक्सेल देख सकते हो थोड़ा बहुत। स्पोकन इंग्लिश, अगर आपको लगता है कि इंग्लिश में थोड़ी दिक्कत है तो भैया दिक्कत सबके साथ थी। जो अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत अच्छा बोलता है, even they face the problem some years back. But the thing is कि rather than just wasting the time, they utilize those free time. जैसे ये आपका ना फ्री टाइम है, so they utilize those free time to improve upon themselves. मैं भी भैया हिंदी मीडियम से हूं, मतलब थर्ड क्लास तक प्रॉपर हिंदी मीडियम, बिहार में बेतिया में एक स्कूल है, अम, संत रेमिजियस हाई स्कूल। अब वैसे संत रेमिजियस है बट प्रॉपर बिहार बोर्ड का हिंदी मीडियम। तो we also worked on that. आप भी मेहनत कीजिए, धीरे धीरे वो इंप्रूव हो जाती है। और मैं फिर बता रहा हूं, सीए बनने के पहले कोशिश कीजिए एटलीस्ट रीजनेबल, एकदम फ्लुएंट नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, but at least reasonable spoken और राइटिंग आ जाए। और ये समय है जब आप इस पे काम कर सकते हैं, ठीक है। सो पढ़ाई से नाता पूरा नहीं तोड़ना है। दूसरा सॉफ्ट स्किल, जैसे आपका स्पोकन, राइटिंग एंड एक्सेल पे आप थोड़ा बहुत कोर्स कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म कोर्स, दस घंटे बीस घंटे तीस घंटे ऐसे, ठीक है। और इतना पढ़ लिया बाबू आप लोगों ने, I am sure ये सब आपके लिए काफी आसान है, राइट। सो that's it, दो तीन बातें मुझे बोलनी थी। होप आप इस बात को पॉजिटिवली लेंगे, इसको शेयर करेंगे and hope for the best. I am sure you will do great. All the best.